दर्शकों, स्वागत है आपका DUSTFINANCE channel पर। आज जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ, दावा के साथ कह सकता हूँ कि पूरे YouTube पर या किसी भी गूगल की सर्च इंजन की साइट पर आपको ये जानकारी नहीं मिलेगी। आप चाहें तो इस वीडियो को देखने से पहले यह जानकारी सर्च करके मेरे वीडियो पर आ सकते हैं। मैं आपको बताने जा रहा हूं कि अगला market crash कब होगा। कोई भी न्यूज़ चैनल, कोई भी वीडियो चैनल आपको ये नहीं बता रहा है, लेकिन मैं आपको सावधान कर रहा हूं कि अगला market crash कब होगा, उस हिसाब से आप अपनी तैयारी रखिए। अगर मार्केट में हैं तो प्रॉफिट बुक करके निकल जाइए, अगर मार्केट के बाहर हैं तो पैसा लगाने के लिए तैयार रहिए, क्योंकि मार्केट आपको एक अच्छा मौका देने वाला है। चलिए देखते हैं, पूरे प्रूफ के साथ मैं आपको बताता हूं कि market crash होने के लिए मैं क्यों आपको चेता रहा हूं। इसके लिए सबसे पहले अपन गूगल क्रोम चालू कर लेते हैं अपने मोबाइल में। देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे सर्च करना है निफ्टी पीई रेशो। मैं यहाँ सर्च कर लेता हूँ निफ्टी पीई रेशो और एंटर करूँगा तो देखिए आपको एक साइट मिलेगी यहाँ। इस साइट का नाम है niftyperatio.com। मैं इस पर क्लिक करता हूँ। देखिए दोस्तों, अभी यहाँ हमारे पास चार्ट ओपन हो गया है। ये चार्ट हमें बता रहा है, ऊपर देखिए क्या अपडेट आ रही है कि इसको थोड़ा कलर में चेंज कर लेता हूँ ताकि आपको दिखाई दे। यहाँ लिखा रहा है निफ्टी पीई रेशो चार्ट 27/11/2020। आज जब मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, आज 29/11/2020 है, यानी संडे है और 2 दिन से मार्केट बंद है। ठीक है दोस्तों, तो आप इधर अभी क्या देख सकते हैं, यहाँ निफ्टी का पीई जो बताया गया है, ये देखिए आप, निफ्टी 12,969 पर बंद हुआ है और निफ्टी का पीई है 35.66, 35.66। ठीक है दोस्तों, अभी 35.66 पीई पे है। अभी हम इसको एक चार्ट से समझते हैं। देखिए दोस्तों, जो मेरे वीडियो में उल्टे हाथ पर है, देखिए आपको दिखाता हूँ मैं, ये देखिए 1999 ईयर, 1999 ईयर में क्वार्टर 1 में निफ्टी का पीई है 12.84, क्वार्टर 2 में है 17.25, क्वार्टर 3 में है 20.39 और क्वार्टर 4 यानी कि जनवरी, फरवरी और मार्च, इसमें है 22.18। अभी देखिए आप 2000 में क्या हुआ, ये रेड जो आपको बता रहा है 2000 में 26.32, ये क्यों बता रहा है आपको? क्योंकि निफ्टी का पीई एक लेवल से ऊंचा चला गया है, वो मैं आपको अभी वीडियो के एंड में बताता हूँ। देखिए उसके बाद निफ्टी का पीई आया 22.25, फिर आया 20.80 और फिर आया 18.83, यानी निफ्टी का पीई 26 जाकर दोबारा 18 आया, यानी लगभग क्वार्टर 2 1999 के बराबर पहुंच गया। ठीक है, फिर अब हम 2008 के market crash को यहाँ से समझते हैं। देखिए 2006 से देखते हैं, 18 निफ्टी का पीई था, 18.51 हुआ, 18.84 हुआ, 20.82 हुआ, क्वार्टर 1 में 19.72 रहा, 19.77 रहा, 20 गया और फिर ये रेड हुआ 25.57, यानी निफ्टी अपने हाई जोन में चली गई पीई में। उसके बाद फिर मार्केट डाउन आने लगा 22.18, 20.74, 18.15 और ये देखिए 12.84। ये है मार्केट का क्रैश, जो मार्केट का क्रैश 2008 में हमें देखने को मिला था। ये देखिए आप 12.84 कहाँ पहुँच गया है ये निफ्टी, 1999 के स्कोर के बराबर। ठीक है दोस्तों, अभी आगे देखते हैं 2009 में क्या हुआ है। देखिए दोस्तों 2009 में निफ्टी थोड़ा बढ़ा, 13.17 आया, फिर वापस 22.48 तक गया। फिर 2010 में 24.44, यानी निफ्टी फिर से अपने डेंजर जोन में चला गया और निफ्टी आप देख रहे हैं 2011 में फिर 17.87 पे आ गया, यानी निफ्टी डाउन हो गया और क्वार्टर 2 2 1999 के बराबर निफ्टी चला गया। यानी 1999 में जो निफ्टी का पीई था वही निफ्टी का पीई 2011 में आ गया दोबारा। यानी मार्केट में अब जो इसे कहते हैं वैल्यूएशन सस्ते पे मिलना, यानी आपको जो शेयर हैं जो बहुत ज़्यादा गिर गए हैं इसी मार्केट की मंदी में, वो बहुत सस्ते पर मिल रहे हैं। ठीक है दोस्तों, अभी देखते हैं, वापस आगे चलते हैं। ज़्यादा लंबा वीडियो को ना करते हुए मैं सीधा आपको 2019-20 पर लिए चलता हूँ। ये देखिए दोस्तों, आप जानते हैं कोरोना वायरस आया था मार्च 2020 में। देखिए ये क्वार्टर 1, क्वार्टर 2, क्वार्टर 1, उसके बाद अभी निफ्टी चल रहा है क्वार्टर 4, यानी दिसंबर का जो इसमें लास्ट क्वार्टर जो भी चल रहा है क्वार्टर 4, उसमें 34.39 इतना आप देख सकते हैं ऊपर से लेके निफ्टी का चार्ट नीचे तक। निफ्टी एक बार भी इतना हाई नहीं रहा है। निफ्टी जब भी 25 के ऊपर गया है, 26 गया है, 26 गया है, उसके बाद निफ्टी 2018 से ही हाई रेंज में चल रहा है। निफ्टी का पीई है जो हाई रेंज में ही चल रहा है। 20 में क्वार्टर 2 में ये डाउन हुआ था, क्वार्टर 2 यानी आप जान लीजिए जब कोरोना का काल चल रहा था, उसके बाद निफ्टी अचानक से हाई पे हाई बना रहा है। निफ्टी का वैल्यूएशन आज तक इतना हाई नहीं गया है जितना अभी हाई है। अभी पुरानी परिस्थितियों को देखें, हिस्ट्रिकल इसका एनालिसिस करें तो आप समझ जाएंगे कि ये वेरी रेड जोन में है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ आपको, देखिए अभी बैक चलते हैं हम।
जब आप सर्च करेंगे तो सबसे ऊपर ऊपर ही एक कॉलम आ रहा है, इसमें देखिए आप निफ्टी की वैल्यूएशन वेरी एक्सपेंसिव रहती है जब 25 से 30 होता है। It's a rare event और वो रेयर इवेंट इस समय मार्केट में चल रहा है। ठीक है दोस्तों, इसका मतलब अभी जो भी शेयर हैं या जो भी भाव हैं वो वेरी एक्सपेंसिव रेंज में चल रहे हैं, उनमें आपको अभी नहीं पड़ना है, अपने पैसे को सेफ्टी से निकाल लीजिए। और 20 से 25 रेंज में जब निफ्टी होता है, book 80% profit. Investment decision आपको क्या करना है, 80% अपना प्रॉफिट बुक कर लेना है, यानी इस रेंज में ही आपको अपना माल 80% बेच देना है। इस रेंज में मार्केट जाता है तो आपको अपना माल बेच के निकल जाना है। और कब तक निकल जाना है, जब तक मार्केट इनएक्सपेंसिव रेंज में या एवरेज रेंज में नहीं आ जाता। मैं पर्सनली आपको सजेस्ट करता हूँ, मार्केट जब तक 15 से 18 की रेंज में रहता है तब आप अपना पैसा उसमें लगाइए। और ऐसे इवेंट मार्केट में बहुत कम देखने को मिलते हैं जिसमें बिलो 12 निफ्टी का पीई चला जाए। It's a rare event and you have to buy lot of shares. तो दोस्तों, मेरा यह उद्देश्य एनालिसिस का इतना ही था, ये पर्पस इतना ही था ताकि आप अगर कोई माल आपने ख़रीदा हुआ है तो उसे प्रॉफिट बुक कर लें और मार्केट से निकल जाएं और इंतज़ार करें कि निफ्टी की वैल्यूएशन अपनी एवरेज रेंज में आ जाए। वीडियो अगर अच्छा लगा और एनालिसिस अच्छी लगी तो ज़रूर वीडियो को सब्सक्राइब करना दोस्तों।